वेलकम टू अपडेट जीके गाइस आज के इस वीडियो में राजिसान पिटीटी 2022 की परिच्छा के लिए प्रीवियस एर के 50 कोश्चन इस वीडियो में डिसकस करेंगे और मैं आप लोगों को यह 100% गारंटी रेता हूं कि एक्जाम में सेम बिल्कुल ऐसे ही कोश्चन पू करते हैं जिससे की आने से नवीडिक नोडिविकेशन आप सभी लोगों तक असानी से पहुंच जाए यह हमारा राजिस्तान पीडिटी 2022 की परिच्छा के लिए प्रैक्टिस सेट नमर 28 होगा एक्जाम जो है आपका 3 जुलाई 2022 को आयोजित किया चाहेगा सभी कोश्चन के अंसर आपको कोमेंट बॉक्स में बताने हैं और अपना स्कूर भी साजा करना है तो पहला कोश्चन आपके स्क्रीन पर कोश्चन है गाइस 1938 में जयपूर राज प्रजा मंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अधिस्ता में आयोजित हुआ यह कोश्चन में करेक्ट हो जाएगा जमना लाल बजाज दूसरा कोश्चन है गाइस भरस सरकार ने पांच जनवरी 1949 को सिरोही का प्रसासन टैस सरकार को सवबा आप्सन ए मत्य परदेश आप्सन बी मुंबई आप्सन सी कुज़रात आप्सन डी राजिस्तान आप्सन बी जो है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा मुंबई तीसरा कोश्चन है गाइस बसी वन जीप अभ्याला राजिस्तान के निम लिखित में से किस जिले में इस्तित हैं आप्सन ए है टोक आप्सन बी जैपुर आप्सन सी चिताओड़गर आप्सन टी जालोर सी वाला जो आप्सन है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा चिताओड़गर गाइस चौथा कोश्चन रामगर विषदारी वन जीप अभ्यारण काउन से जिले में इस्तित है आप्सन ए उदाइपुर आप्सन वी कोटा आप्सन सी बूंदी आप्सन डी सिरोही रामग विषदारी वन जीप अभ्यारण काउन से जिले में इस्तित है आप्सन सी जो है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा अंसर हो जाएगा पांचमा कोश्यन निमलिखित में से काउन सा केरवात थोर का पसंदीता प्राकरतिक निवास शेत्र है आप्सन ए प्रवतिय वाव चुछता कोश्यन निमलिखित में से किस प्रकार की मरदाएं लिथो सोल्स भी कहलाती है ऑक्सने डोमट मरदाएं और संदी मरुस्तिलिय मरदाएं ऑप्सन सी परवतिय मरदाएं ऑप्सन डी लाल मरदाएं आप्सन सी जो है आपका विकुल करेक्ट हो जाएगा परवतिय मर्दायन गाइस साथमा कोशन देखेगा क्या है निम लिखित में से कौन सा प्रकार की जलवाई उतर साता है आप्सन जालोर आप्सन दिगंगा नगर आप्सन सी पीकाने आप्सन डी टूंगर पूर आप्सन ए जो है आपका विकुल करेक्ट हो जाएगा जालोर यह आपको क्यान रखना है ठीक है आठमा कोशन है गाइस जाखम माही तथा एरू तीनों नदियान निम लिखित में से किस जिले का निरूपर करती है आप्सन ए उद्यकूर आप्सन डी टोक आप्सन सी प्रताब गड़ आप्सन डी करो ली सबी लोगा अंसर वजाते हुए चलिएगा तो सी वाला जो आप्सन है आपका विकुल करेक्टर हो जाएगा प्रताब गड़ पढ़ते हैं नश कोशन की ओर कोशन है इसकी थार्ट व अगर आप लोगों ने हमारे मौक टेस्ट और प्रैक्टिस सेट को अगर प्रैक्टिस कर लिए कंटीनू बराबर आप लोगों ने देखी तो मैं गारंटी देता हूं कि जीके जीके के जो कोशन होंगे आपके और टीचिंग अप्टिटूट एंड अप्टिटूट को जो भी कोशन मैं आप लोगों को करा रहा हूं आपको रटना नहीं है सिर्फ आप लोगों को पढ़ना है अपने माइन में सेट करना है ठीक है उसी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा किने चुने आप लोगों के पास सिर्फ आप सिर्फ चारिस अगला कोश्चिन दसमा है राजिस्थान के किस नदी को मसूर्दी नदी भी कहा जाता है option A कालिनी option B कातली option C मेगा option D चाखम option A जो है आपका अब रिप्ल करेक्ट हो जाएगा कालिनी यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है ग्यारमा कोश्चिन आपकी स्क्रीन पर राजिस्थान निम लिखित में किस जिले में नदी नहीं है option A अज में option B चूरू option C गंगा नगर option D चोंजनो option B जो है आपका अब रिप्ल करेक्ट हो जाएगा शूरू यह आपको ध्यान रखना है ठीक है गैस बारमा कोश्चिन देखेगा क्या है 56 वेसिन निम लिखित में से राजिस्थान के किस भौतिक प्रदेश का भाग है option A बाड में जैसमेर विकानेर option B जैसमेर पाली सुरूही option C वासवाड़ा चिक्तवड़ गड़ प्रताबगड option D जहलावर बूदी कोटा C वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा वासवाड़ा चिक्तवड़ गड़ और प्रताबगड तेर्मा question बाड में काउंसा जिला संबलित नहीं है option A अलवर option B जैपूर option C अजमेर option D टोक उसी वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा अजमेर या आपको धिहान रहाए ठीक है गाइस चोद्मा question राजिस्थान की टेस किलोमेटर सीमा पाकिस्तान से लगती है option A 970 option B 1042 option C 1120 option D 1070 तो D वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा 1070 गाइस पंद्रमा question राजिस्थान का काउंसा जिला IWRM के लिए चैनित नहीं था option A पाली, option B सीकर, option D जैपुर आंसर हो जाएगा option D जैपुर गाइस सोलमा question बूंदी तैस्थिल के लिए कौँ सी सिचाई परियोजना निर्मित की गई है option A विसलपूर परियोजना, option B जाखम परियोजना, option C जवाई परियोजना, option D गुड़ा परियोजना अंसर हो जाएगा option D गुड़ा परियोजना, यह आपको धियान में रखना है, ठीक है सब्तरमा question है, चूलिया जल परपात के नीचे की और राजिस्थन में कौँ सा बांथ बना है option A जवाहर सागरबांद, option B गांधी सागरबांद, option C राणा परताप सागरबांद, option D नागलबांद, सबी लोग आंसर रदाते वो चलेगा तो C वाला जो option है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राणा परताप सागरबांद गैस, अठारमा कोशन, कौकरेज, टेस्ट की एक नसल है, option A उंत, option B बकरी, option C भैस, option D गाए, कौकरेज, टेस्ट की नसल है, गाए की नसल है, तो D वाला जो option है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बढ़ते हैं नागलबांद, गैस, कोशन है, राजस्थान में कौन सी सबसे बड़ा है, ए वाला जो option है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बीसमा कोशन है, गाइस, निम लिखित में से, गाउन सी, पियाच, पराश, शारीय मर्दा का सूचक है, option A, 2.3 से 3.6, option B, 7, option C, 4.2 से 4.8, option D, 8 से उपर, अंसर हो जाएगा, option D, 8 से उपर, गाइस, एक किसमा कोशन, निम लिखित में से, गाउन सी तारिख को, विस सुपर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, option A, 5 जुलाई, option D, 11 जुन, option C, 5 जुन, option D, 11 जुलाई, जुलाई, आपका बेल्कुल Schuld हो जाएगा, 5 जुन, अब यहां से आपके, टीचिंग Aptitude and Try CJ के question स्टार्ट हो जाते हैं, question है lies, अध्यापक छात्रों में, ज्यामितिये आकरत्यों का संप्रत्तय विखित करना चाहता है, अध्यापक को कौन सी विसेस्ता काम मिल लेनी चाहिए औप्सन ए रंग, औप्सन भी आकार औप्सन सी बुजाओं की संख्या, औप्सन भार औप्सन भी जो है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगला कुर्श निम्ण में से कौन सी संख्यानात्मक विकास की अवस्था नहीं है औप्सन ए प्राक संख्यात्मक अवस्था, औप्सन भी ठोस सक्रिया की अवस्था, औप्सन सी अनवचारिक सक्रिया की अवस्था, औप्सन सी जो है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा अनुपचारिक सक्रिय की अवस्था है गाइस कोशन है शंबेदी पेशी अवस्था शवननतित है ऑप्सन ए शंगयनात्म विकास से ऑप्सन इ सामाजी विकास से ऑप्सन सीमनो लागिक विकास से ऑप्सन डी नैतिक विकास से औप्शन ए जो है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा शंगेनादम विकास से 25 कोशन है गाईस हमारे मस्तिस्क का चेतन भाग है औप्शन ए एक बटा दस भाग औप्शन दो बटा दस भाग औप्शन सी तीन बटा दस भाग औप्शन डी चार बटा दस भाग option A जो है आपका विल्कुल correct हो जाएगा एक बटा दस भाग अगला question चब्गिसमा question है guys बुद्धी का दूप कारक सिद्धान्थ दिया था option A टर्मन ने, option D इस्पियर मैन ने, option C गिलफोर्ड ने, option D बिने ने प्याजे ने बालक एबं उसके बातावरण के मद्द चलने वाली परस पर किर्या दोरा नेन्वित समतुल्यन को कहा गया है option A अनकूलन, option B रकीमा, option C सनच्छन, option D अन्तप्रक्या एवाला जो option है आपका विल्कुल correct हो जाएगा अनकूलन गाइस, 28 कोशन क्या देखिए, बुदिमत्ता का अधिक्तम विकास किस अवस्था में होता है option A, सैस्वावस्था, option B, बाल्यावस्था, option C, किसोरावस्था, option D, अन्तप्रक्यावस्था, यानि कि बयाक्स्था है, option A, समस्या के पति जागुपता, option B, समस्या को समझना, option C, परिकलपना का निर्मार करना, option D, परिकलपना की पोश्टि करना, एवाला जो option है आपका विल्कुल correct हो जाएगा, समस्या के पति जागुपता, नैश पोश्था देखेगा, संग्यान से तात पर उस प्रिक्र करेक्ट हो जाएगा, जानने को तैयार, यह आपको जानने लखना है, ठीक है, अगला कोश्ट है, 31, अल्पकालिक समर्प्ति की अवस्था में, बिस्मरण का मूल कारक्ट क्या है, option A, option B, बिस्थापन, option C, पुना मुद्धार के असभलता, option D, पुना रचना, तो C वाला ज चित्र आकर्ती बराना प्रारम्र कर देता है, option A, दो बर्स, option B, तीन बर्स, option C, चार बर्स, option D, पाच बर्स, तो B वाला जो option है, आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, तीन बर्स, यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, 33 कोश्ट देखेगा, मांटर सरी प्रणाली मे सिच्छन है तो मुखेता किस प्रकार की बस्तूं का प्रियोग किया जाता है, option A, जियामतिय आकर्तिया, option B, रंगी, चमकिला बस्तू में, option C, पेपर पेंसिल, option D, लकड़ी की बस्तू में, यह बाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जियामतिय आकर्तिया, जैज, अगला कोशन है कि डेनियल गोलमन समंदित है, option C, मांसिक्थ स्वास्त से, option D, संबेगातमक बुद्धी से, option C, स्रंजनातमक्ता से, option D, ब्रकेतित उसे, तो B वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट अहो जाएगा, संबेगातमक बुद्धी से, अगला कोशन की सुरा वस्ता में संग्यानातमक विकास की विसिस्ता है ऑप्षन दोराने की प्रवती ऑप्षन भी अनुकरन की दोरा सीखने की प्रवती ऑप्षन सी बुद्धी का अधिक्तम विकास ऑप्षन डी मूल प्रवत्यातमक व्योहार सबी लोग अंसर वदाते हुए चलिएगा C वाला जो option है आपका विल्कुल गरेक्टर हो जाएगा बुद्धी का अधिक्तम विकास 36 कोशन आपके स्क्रीन पर जब बालग जान बूज कर कुछ तक्तों को धारन करता है वा कौन सी स्मर्ति कहला कि उप्सन है इस्थाई स्मर्ति उप्सन वी सक्रीय स्मर्ति उप्सन सी निस्क्रीय स्मर्ति उप्सन डी यांत्रिक इस्मर्ति तो वी वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्टर हो जाएगा सक्रीय स्मर्ति अगला कोशन निम्ड में से बुद्धी का कौन सा सितांत नहीं है उप्सन है एक खंड का सितांत उप्सन भी तीन खंड का सितांत उप्सन सी चार खंड का सितांत उप्सन भी बहुँ खंड का सितांत तो सी वाला जो उप्सन है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा चार घंड का सिद्धा यह आपको जाने रखना है ठीक है अरतिसमा कोशिन देखेगा गाइस विद्यारतियों में तर्क सक्ति के विकास के लिए एक अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे कि विश्यों पर विचार परस्तुत करवाना अउप्स विश्यों के लिए एक छात्र से निसकर्स परस्तुत करवाना तो विवारा जो ऑप्सन है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा समूश रखा का आयूजिट करवाना देखेंग औद्यापि का बिध्यारतियूं में पैचान काउसल की चांस करना चाहती है इस ही तो ने प्रकार होने चाहें, ऑप्सन डिसम अभियासकार को चुनिये, औप्सन भी प्रारूप पैचान अभियासकार, औप्सन सी रुईदर समंदीकार, option D उप्रोक्त में से कोई नहीं है, तो B वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, प्रारूप पहचान समंदी अभ्यासकार, स्रजन सिर्था की खोश करने के लिए उप्यों किया जाता है, option D उप्रोक्त में समंदी करने की मानसिक प्रिक्रिया काउंसी है, option D वाला जो option है आपका स्रजनामक्ता विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अगला कोशन देखेगा, काउंसी अवस्ता में बच्चों को हस्त सिल्प आउजारों को फ्रियोग खिलोने बनाना बागवानी आदिकी सिछा देनी चाहिए, option A सैसवाबस्ता, option B बाल्याबस्ता, option C किसोराबस्ता, option D उप्रोक्त में से कोई नहीं, option B जो है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा बाल्याबस्ता, अगला कोशन है, स्रज नामक्ता की पैचान होती है, option A कुराने ब्यवार से, option B चित्रकला से, option से संगीत से, option D नवीन परिणाम से, जो डी वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नवीन परिणाम से, चोवाईसमा कोशन देखेगा, निर्मित अधिकांश अपने खिरावने तोड़ देता है, तथा हर वहा को अलग कर अब लोकित करता है, और फिर से बापिस भीने जोड़ देता है, option A, बुद्धी, option B, स्रजनामक्ता, option C, रोची, option D, अभिवरती, तो B वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्रजनामक्ता, अगला कोशन देखेगा, स्रजनामक्ता व्यक्ति में कौन सा गोड़ने नहीं पाया जाता है, option A, मौलिक्ता, option B, समेधन शीलता, option C, जिग्यासा, option D, रटने दोरा सीखने की चमता, तो D वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्टिव हो जाएगा, रटने दोरा सीखने की चमता, शालिसमा कोशन देखेगा, निम्न में से कौन सा बालक की स्रजनामक्ता चमता, विक्सित करने में सायक नहीं है, option A, खेल, option B, भाशार, option C, कानी लेखन, option D, स्रजनामक्ता गतिविटी, तो D वीवाला जो option है आपका विल्कुल करेक्टिव हो जाएगा, भाशार हो जाएग शालिसमा कोशन आपके स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सी स्रजनामक्ता की विसेस्ता नहीं है, option A, मौलिक्ता, option B, नवीनता, option C, अभिसारी चिंतन, option D, कलपना शक्ति, तो C वाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अभिसारी चिंतन, next question है guys, निम्न में से क्या स्रजनामक्ता के मापन है क्यों नहीं है, option A, जीवन ब्रत अध्यान, option B, चित्रों का पूर्ण होना, option C, कहानी लेखन, option D, ब्रत पर इच्छाण, एवाला जो option है आपका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जीवन ब्रत अध्यान, next question की बात करेंगे, question है guys, निम्न में से काउंसा उधार और चात्रों को स्रजन सिल्टा को प्रतरसित करता है, option A, अच्छी साच्छी उपलब्दी प्रतरसित करना, option B, अनुपियोगी सामद्दी से प्रेंटिंग बनाना, option D, खेल कुद में अच्छी उपलब्दी प्रतरसि अच्छी उपलब्दी करने के लिए, option B, अच्छी उपलब्दी करने के लिए, option C, मानसी की योगता का विकास करने के लिए, option D, सभी लोग अंसर वजाते हुए चलिएगा, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही आसा करते हैं, आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आ हो जाए, तो मिलते हैं नश वीडियो के साथ, जय हिन, जय भारत.